homogeneous isotropic material subjected to plane stress epsilon x y and z are normal stress strains in x y and z direction respectively and mu is the poisons ratio the magnitude of unit volume change of the element is given by तो जो unit volume change होता है इसका मल्ला आप से बात कर रहा है volumetric strain की और आपका मल्ली में volumetric strain अगर निकालना है तो तीनों direction की strain का आप क्या कर दिजे एट कर दिजे रपसल ने च्प्लस एपसल य प्लस एपसल ने चलिए अगला question for topic next question a solid metal bar of uniform diameter d and length l is hung vertically from a ceiling if the density of the metal of the bar is rho and the modulus of elasticity is e then the total elongation of bar due to own weight self weight की वज़े से आपसे elongation यहाँ पर पूछ रहा है तो आपको माले में कि external load की वज़े से जो elongation होता था वो होता था wl upon ae self weight की वज़े से इसका हो जाता था half अब अगर इसी को हम लोग क्या करें l से divide कर दें और l से multiply कर दें तो हाफ w upon ae bn जाएगा density और यह जाएगा रो एल स्कारपन नीट रो एल स्कारपन टुई तो रो ना मत आंसर क्या हो जाएगा बी हो जाएगा आंसर क्या हो जाएगा ठीक है भाई अगला परिमें टैजि तो हो जाएaltet स्कारपा क्या थे कन बात में देखा देंगे है भाईग बात बात ब्रयात थेक्षिंगे तो आपके पास क्या है यह एक बीम है एक बीम है इस पर यहाँ पर एक लोड लग रहा है और यह हिंज है यह क्या है यहाँ पर हिंज है तो यह बार इस पर क्या करेगा नीचे के और रोटेट करने की कोशिश करेगा तो यह इस पोजिशन में आ सकता है इस तरहां से आ सकता है जैसे यह यहाँ पर आएगा यह spring क्या हो जाएंगी elongate हो रहेंगी ठीक है कोई बात ने दिली पिदर से भी ठीक है वो करते रहेंगे बाकी सब्जेक्स के इसाब से इसमें सोम नहीं तो यह की बात है चलो देखते हैं आप देखिए रिजीड बार है तो रिजीड बार की खास्यत क्या होती कि यह बैंड नहीं करेगा यह स्टेट है तो इस्टेट ही रहेगा इसकी वज़े से spring क्या होंगी क्या होंगी एक यह बीम कैरीज दबीम कैरीज अवर्टिकलोट पी आट सी दा स्टीफनेस अफिस्पिरिंग एट एस डूखे ए इस टूखे अन दैट अट बीस के तो इसकी स्टिफनेस जय वो तूखे है और इसकी स्टिफनेस कितनी है के है आप से क्या पूछा है? आप से पूछा है, the ratio of forces of spring at A and that of spring at B. ठीक है ये आप से पूछा है, ये रहे आपकी options. अब आप से व कर सकता हैं फटाफटा. जल्दी से. हावी, attendance लगाते रहीए का अपने, very good. तो दिखें क्या है तो इसकी deflected shape बनाईए इसकी क्या करेंगे deflected shape बनाएंगे तो जो deflected shape होगी वो इस तरह की बनने की इस तरह की आप देखें माल लेते हैं अगर इसका elongation x है और इसका elongation क्या है y तो हम लोग क्या लिखेंगे y upon 3a बराबर x upon 2a ठीक है इस triangle में similar triangle का फाइदा उठाएंगे y है तो देखें ये भी a है ये भी a है और ये भी a है तो इस बड़े triangle में y upon 3a बराबर इस छोटो triangle में x upon 2a होगा यानि के यहां से y बराबर कितना हो जाएगा 3x 3 upon 2x y क्या हो जाएगा आपके पास हो जाएगा 3 upon 2x ठीक है तो आप देखें a spring में जो force होगा f a upon f b मैं निकाल लूँगा तो मैं क्या निकाल लूँगा कि इसकी जो stiffness है वो कितना है 2k है तो 2k और into y upon इसमें stiffness कितनी है k और k into x तो यह रहेगा 2 times अब y upon x की value यहां से अगर मैं निकालू यहां से अगर मैं y upon x निकालू तो कितना रहा 3 by 2 तो यह क्या गया 3 by 2 तो answer हो गया 3 तो इन दोनों forces का जो ratio आएगा वो क्या आएगा 3 आएगा कोई ऐसा जिसको समझ में नहीं आया हो तो इस रिजिड वाडी का concept हमने यूज किया है तो रिजिड वाडी के जब भी problem आए तो हमें क्या करना होगा geometry को use करना पड़ेगा क्या करना पड़ेगा geometric को use करना पड़ेगा ठीक है next question the stress strain curve for an ideally plastic material ideal plastic material के लिए जो stress strain diagram होता है आपको माली में इसका अंसर भी क्या होगा आपका C ही होगा है ना no elastic zone सीधे plastic zone पहला जो है वो elasto plastic है अगला question a steel cube of volume 8000 cc is subjected to an all-round stress of 1330 kg per square centimeter the bulk modulus of the metal is इतना the volumetric change is the volumetric change is तो आपको initial volume दिया हुआ है 8000 cc का all-round stress all-round stress को हम लोग pressure लिख सकते हैं यह लिखा है 1330 kg per square centimeter जो bulk modulus है आपको k दे रखा है 1.33 into 10s to power 6 kg per centimeter square और आपसे delta v पूछा है डिल्टा भी पूछा है ठीक है तो आंसर आप लोगा बहुत बढ़िया तो आपको मालू में bulk definition की definition क्या है bulk modulus की P upon delta V upon V आगर मैं केबल modulus की बात करो था हूँ ठीक है तो यह दाएगा PB upon delta V बराबर के तो delta V क्या देगा PB upon K तो PB upon K तो इन दोनों की multiply करके K से divide कर देना you will get the answer और आप सभी का आँसर आभी रहा है A very good A answer आदा है बहुत बढ़िया next question sir KZ mass होता है या force होता है बेटा KZ mass होता है लेकिन हमें मालू में जो force है W W बराबर होता है mg तो जब तक आप अर्थ पर हो तब तक हम कह सकते हैं कि W is directly proportional to mass ठीक है तो इसलिए हम लोग क्या कर देता है मास को ऐसे force भी ट्रीट कर लेता है kilogram force ठीक है तो हमें माली में अगर दस किलो force है दस किलो का कोई object है तो मुझे माली में की व टैन केजी की वेदे से क्या force लगाने वाला है ठीक है तो force के equivalent ले लेता है इस्टिकली स्पिकिंग तो वह quantity है ना इंट अब सब के जी एंड पॉजन रिशो बल्क मॉडूलोस को बता हुआ के और जी की ते में तो 32 बासे ना आपको बता रखा है व्यू ब्राबर 32 तो 3 के माइनस 2 जी अपॉन 6 के पिलस 2 जी यही आपका अंसर हो जाएगा वेरी गुट अगला केस्टन स्पीड के साथ करना है स्पीड नेक्स्टन फटा पट जल दी से चकमा ठागे इस बार बहुत से वच्चे तू बार बनों के दौनों बार जो है वो यहाँ पर तब यह भी इंडिपेंडेंट करेंगे इनको मतलब है इन सपोर्ट से तो ए और बी दौनों ही एक्सपेंड होना चाहेंगे और सपोर्ट कहेंगे और अकात में रहो दौनों के दवा के रहेंगी तो दौनों में के आएगा compression आएगा, compression in both material, compression in both material, समझ के सुभम कुश्वाह जी, हाँ, आपका answer जो है कि compression in A and tension in B, वो का वोता, जब external supports के बीच में नहीं होती, इनको, इनके आपस में ends बांद दिये जाते, या by metallic strip होती, इनको याँ बीच में इस तरीके से belt करके जोड़ दिया होता, या इनके end को connect कर दिया होता तब, ठीक है, तांसर is D, अगला question, next question, आप बहुत फैलना चाहेंगी न ये, उड़ना चाहेंगी, मैटल है हम तो, हमारा तो coefficient of thermal expansion है, हमें कौन रोग सकता है, बिल्कुल, मायंग जी ये भी सही है, ये वाला तो रट लिया, हाँ, बिल्कुल, ऐसे सवालों को रठ ही लेना चाहिए, ठीक है, डिम्पल जी कह रही है, बी नहीं बालक, डेवडास कह रहा है, composite, नेहा सवसी, गौरव यादव भी, अर्चना सी, ठीक है, क्या question है आपका, a column of height, इसी question का बतारो ना, a column of height, h, and area at top, a, has the same strength throughout its length, same strength, a column of height, h, and area at top, a, has the same strength throughout its length, same strength throughout its length का मतलब होता है, पूरे section में, stress constant रहनी चाहिए, under its own weight, and applied stress P0 at the top, density of column metal is row, to satisfy the above condition, the area of the column at the bottom should be, ठीक है, तो ध्यान दीजिए, क्या है actual में, अगर आपके पास मान लीजी, ये column है, तो इस column में, ऊपर जो stress लग रही है, वो तो P0 लगी रही है, और साती सात इसका weight अपना और लगेगा, तो दिखो, अगर मैं, यहाँ पर बात करता हूँ, तो केवल external stress है, अगर मैं यहाँ पर देखता हूँ, तो इस पर ये वाला weight act करेगा, अगर मैं यहाँ देखता हूँ, तो इसके उपर का सारा weight act करेगा, अगर मैं और नीचे की तरफ जाता हूँ तो इस पर इसके ऊपर का सारा weight act करेगा तो सबसे ज़्यादा stress कहां लगेगी bottom पर सबसे ज़्यादा stress कहां लगेगी bottom पर समझ रहे हैं लेकिन कह रहा है same strength हो तो उसके लिए क्या करेंगे इसको इस तरीके से बनाएंगे इस तरीके से कि ऊपर एडिया कम रहेगा और जैसे जैसे नीचे जाते जाएंगे एडिया क्या होता जाएगा बढ़ता जाएगा तो नीचे की और जाने पर क्योंकि total weight बढ़ रहा है weight बढ़ रहा है तो ठीक है एरिया बढ़ाना पड़ेगा ताकि stress क्या हो जाए constant हो जाए अब इस सवाल को अगर हम subjective की तरफ से करेंगे तो बहुत length view रहेगा तो हमें objective की तरह करना होगा तो पहली बात तो यह समझ लिजे कि जो e है exponential इसकी power क्या होनी चाहिए अब देखे प्रेशर बराबर होता है रो जी एच यह सबने पड़ा हुआ है बोल कहने हो जाएगा ठीक है डाइमेंशन लेस तो यह डाइमेंशन लेस नहीं है हटा दो अब बचे आपके पास एक option c और एक option b अब आप मुझे बताओ e की value एक से बड़ी होती है तो किसी number को जब एक से बड़ी value से multiply करते हैं तभी क्या होता है वो value increase करेगी तो bottom में area क्या होना चाहिए बढ़ना चाहिए तो e की power कैसी होनी चाहिए positive e की power कैसी होनी चाहिए positive होनी चाहिए ना कि e की power negative तो b b खतम हो गया answer क्या हो गया आपका c हो गया ठीक है भी इस तरीके साब क्या कर लेंगे इस question को कर लें otherwise solution मैंने साथ में लगा दिया pdf मिलेगी तो इसका solution पढ़ लेना ठीक है करना चाहो तो चलिए अगला question अगला question अगला question हाँ रत लो समझ लो बढ़िया वहला समझने में यह न है कभी इससे मिलता जुलता कोई और question आए तो उसे करने में आसानी हो जाएगी कोई और मिलता जलता वक्रेशन आएगा तो से करने में कम से कम असानी हो जाएगी है ना इस तरहीं केसे भी क्रेशन को एप्रोच किया जा सकता है कल एक वाटसप ग्रूप और टेलीग्राम ग्रूप में कल एक ऐसी बहुत अच्छा क्वेश्चन जो है वो डिसकस किया था है ना वो था अफम का था सिलिंडिकल कॉडिनेट में आपके मेरे खाल से कॉंटिनेटी एक्वेशन थी ठीक है तो नहीं आती होती है लेकिन उसको ड तो 0.0045 upon 30 upon 0.09 upon 200 solve कर लिजेगा 1 by 3 आएगा वाफरिंग बफरिंग सफरिंग हो रही है क्या यहां तो बढ़िया चलना है यहां तो नहीं यह बफरिंग जिनके में बफरिंग हो रही है वो अपने एंड़ पा रिफ्रेश कर लिजे यहां थरो और बप्रेश आः दू कर दो, नहां भपने से लिए टे लुदस्टी नहीं बफरिंग कर लिएना इम तो बफरिंग भी है तो नहीं पुछ पुछी जुश, भीम थिजए अज़िये यहां देखें, when a mild steel specimen fails in a torsant test, the fractures looks like, तो याद रखिए कि जो ductile material होते हैं, like mild steel वो किसमें fail करते हैं, shear में, वो किसमें fail करते हैं, shear में fail करते हैं, ठीक है, और, जो shear stress generated होती है, वो कहा होती है, cross section पर होती है, तो cross section क्या होता है, axis के perpendicular होता है, ठीक है, तो इसका answer क्या होगा, आपका A होगा, answer क्या होगा, A होगा, ठीक है, D answer होता है, आपका beetle metal, चौक है न, चौक को आप rotate करके तोड़ो, चौक के दोनों टुकडों पर आप ये चौक का piece है, माल लिजीए, और इस पर आप twisty moment लगाओ, तो ये आपका इस तरीके से break करेगा, चौक कि ये break करता है, tension में, तो tension कहाँ पर आती है, 45 degree पर, axis से 45 degree पर, ठीक है, torsion में, direct tension होता है, तो उल्टा हो जाता, next question, a 2 meter long bar of uniform section, 50 mm square, 2 mm under a limiting axial stress of itna, what is the modulus of resilience, modulus of resilience क्या होता है, modulus of resilience क्या होता है, half into stress into strain कर देंगे, आप लो, half into stress into strain कर देंगे, यह sigma square upon 2e कर दो, जैसे मर्जी वैसे कर सकते हैं, ठीक है, तांसा सभी का रहे, है, ठीक है, ठीक है, sigma square upon 2e, 0.1 आगया, वेरी गुद, next question, the stress level below which a metal has a high probability not failing under reversal of stress, answer क्या हो देगा, endurance limit, answer क्या हो देगा, endurance limit, अगला सवाल, if e is equal to 2.06 into 10 power 5 newton per mm square, an axial pull of 60 kilonewton suddenly applied to a steel load, suddenly apply load, in diameter and four meter long causing an instant, continuous elongation of the order of, ठीक है तो आपको माली मैं कि जो gradually applied load होता है, gradually applied load की वरे से जो elongation होता है, वो PL upon AE ही होता है, तो suddenly applied की वरे से क्या होता है, उसका double होता है, suddenly applied की वरे से क्या होता है, double होता है, formula लगाओ, answer पाओ, formula लगाओ, answer पाओ, कितना आ रहा है, 1.191, सही है बिलकुल, option number A, बिलकुल सही जबाब, बहुत बढ़िया, अगला question, चित्र में ये समतल संगामी बल जो है, है, आप क्या तीन ये समतल संगामी बल जो है, वो प्रदर्शित किये गए है, concrete, coplanar, concurrent system of forces, इसके वाबारे में बात हो रही है, for the coplanar, concrete system of forces as shown in the given figure, the system will be, यह कहता है, यह forces का system है, यह सारे के सारे forces जो है, वो एक ही plane में हैं, और concurrent है, एक ही points है बाद, यह कहा है, इसका क्या answer होगा, सबका answer D आ गया, फदा फटकर भी दिया, बहुत बढ़िया, तो actual मैं देखो क्या है, कि आगर इस force को इसको balance करना है, तो यह जो force होगा, इसके दो component होगे, यह लग रहा है 10 किलो न्यूटन का, और यह लग रहा है 20 किलो न्यूटन का, अब इस F3 का, अगर मैं component लोगा, इधर, तो यह हो जाएगा, F3 sin 45, यानि के, F3 upon root 2, और इधर component लोगा, तो आएगा, F3 cos 45, यानि के, F3 upon root 2, अब एक बावा बताओ, इधर balance करने के लिए, F3 upon root 2 की value 10 होनी चाहिए, और इधर F3 upon root 2 की value 20 होनी चाहिए, how it is possible की F3 upon root 2, की F3 upon root 2 20 के बरावर भी हो जाए, और 10 के बरावर भी हो जाए, तो अगर ये 20 को balance करेगा, तो 10 को balance नहीं कर पाएगा, 10 को balance करेगा, तो 20 को balance नहीं करेगा, because इसके equilibrium के लिए X और Y, दौनो direction में forces 0 होने चाहिए, तो यहाँ पर हम किसी एक direction के ही forces को 0 कर सकते है, other direction के forces को 0 नहीं कर सकते, तो यहाँ पर हम किसी एक direction के forces को 0 नहीं कर सकते हैं, इसलिए answer क्या देगा D, will not be in equilibrium whatever with the magnitude of F3, next आप क्या कर सकते हैं, लामी स्थोरम लगा सकते हैं, next आप क्या कर सकते हैं, लामी स्थोरम लगा सकते हैं, assessable is parallel universe, ठीक़ाई, दूसरा क्या कर सकता है, आप LamyMR क्टोरम लगा सकते हो, कि आगर यह equilibrium है तो लामी स्थोरम applicable होनी चाहिए, बजब लामी थोरम लगाओगे तो आप देखोगे कि equation एक दूसरे को satisfy नहीं करेंगी तो वहाँ से भी हो जाएगा बढ़ यह सबसे subtle सबसे easy method no need of Lamy's or other things ठीक है चलिए next question और सशाग भाई है सब फिरकी लेते हुए चलिए आगला question bending moment in a beam is maximum at a section where shear force is 0 सही बात है because shear force at a section is given by the rate of change of bending moment with respect to x लेकिन दोनों सही है और सही explanation है तांसर क्या हो जाएगा ए हो जाएगा अगला सवाल next question मैं कहां कुछ बोल रहा हूँ मैं कुछ बोल रहा हूँ तो को प्लेंर रहा हूँ मैं कॉंकरेंट फोर्सस पीवन बढ़ावर टूटी एन पीटू बढ़ावर टूटी इसको देखे लो बास डाइग्राम को बाकी को देखने के जो यह रहा हूँ आपके पास राम दी फोर्स आर टूब एपलाइट ओ इन और टू कीप दी बॉडी इन एक्वेलिब्रियों तो इस सिस्टम आपका क्या रहना चाहिए एक्वेलिब्रियम में रहना चाहिए टूटी-फूटी टूटी चलो तो क्या सही होगा इसमें चार आप्शन आपके सामने हैं विच वन इस करेक्ट इसके लिए में वाला सिस्टम बना देता हूँ आपका कि बेसिकली ये फोर्स लग रहा था राइट में और ये फोर्स लग रहा था यह टूटी था ये भी टूटी था एंडिस एंगल वाज 45 डिग्री चम्यक जी आगे ऑप्शन आ गया तो ए आंसर है ठीक है अगर देखो सिस्टम एक्वेलिब्रियम में है तो एक किलोस पॉलीगन बनना चाहिए किलोस पॉलीगन बनना चाहिए तो हम लोग क्या करेंगे ये एक फोर्स ऐसे था और ये फोर्स इस तरीके से था 45 डिग्री पर ठीक है तो इस फोर्स को हम क्या करेंगे इसके पैरलल यहां सेफ्ट करेंगे यही तो होता है summation जब दो दो vector को add करते हैं तो vector A और plus vector V जिसको add करना होता है उसकी tail इसके head पर रख दिंगे लिए जाकर और अगर तीन vector का summation 0 है A plus B plus C यह summation क्या होना चाहिए? 0 तो जो third vector आएगा वो आपके पास ऐसे आएगा इसकी tail इसके यहां से head से start होगी तो यह 2T हो जाएगा यह भी 2T हो जाएगा this angle is 45 degree and this is R this is R भया सोम का पूरा नामी mechanics है mechanics of solid, solid mechanics इसलिए इस बार vision wedge में पहले mechanics पढ़ा ही गई है vision wedge में इस बार क्या है? पहले mechanics करवा ही गई है तो आप देख सकते हैं कि यह जो diagram है वो इससे आपका क्या कर रहा है? resemble कर रहा है clear हो गया? चलिए अगला सवाल पढ़िये और answer कीजिए नमस्का परिजेश जी attendance लगाते रहेगा like, share, subscribe होते रहना चाहिए बहुत नाइंसाफी है, live watching ज्यादा likes कम, करते रहा करो यार खुदी मैं likes को नहीं बोलता था लेकिन कल कुछ ऐसा हुआ कि मुझे लगा बोलना चाहिए अच्छली मेरे teacher है जिनसे मैंने meditation सीखा कल में उनके वीडियो देख रहा था और अब क्योंकि मैं उनको बहुत जड़ा follow करता हूं तो मैंने उनका वीडियो देखा और मैं देखता रहा क्योंकि है ना और वास्ता में जब वीडियो खतम होगी तो उन्होंने जब बोला करोना है इस आतर यह like करते रहा करना है और like से ज्यादा आजकर आपके share करने के जुरुरत है क्योंकि आपको मालिम है बागी जो भी बढ़्ड़ बढ़्ड़े चैनल से वही या वह कितना करते हैं आपन का एड़ाइजमेंट है नहीं तो जो हो आप ही लोग आप लोग जितना ज्यादा शेयर करोगे बाकी स्टुडेंट्स था के लेक्चर्स पहुंचेंगे है ना उतने ही ज्यादा स्टुडेंट्स जुडएंगे तो आप लोग शेयर करते रहिएगा टीक है नो वर्फरिंग एट टॉल दिनेश कोड के दिनेश कोड के मैं शेयर करूंगा अच्छा है चलिए नेक्स्ट है आपका पैलोग्राम लॉओ फोर्स इस स्टेश देट इफ टू फोर्स एक्टिंग साइमल्टेनेश ली अट पॉइंट वी रिप्रेजेंटेंट इन डिरेक्शन वाइट टू एडजसेंट साइट सफा पैलोल ग्राम यह रिजल्टेंट में भी डिपर फोर्स है तो पैलोलोग्राम कैसे बनाएंगे इसके पैलल यहां से फोर्स बनाएंगे और यह यहां से तो जो डाइगोनल होगा यह वाला जो डाइगोनल होगा यह हमारा क्या बनाएगा रिजल्टेंट यह कहां से पास हो रहा है इन दौनों की इंटरसेक्शन से पास हो र कि तो आंसर क्या रएगा आपका डी हो दाएगा अगला क्रेक्षिन अगला क्रेक्षिन के लिए तयार करेंगे लिए अगला क्रेशन कीजिए अगला क्रेक्षिन देख रहा है मैच लिस्ट वन टाइप अन पोजिशन अव लोड़न केंटि लिवर विद लिस्ट तू शेप अव बीमदी ऑफ केंटि लिवर मैं सलेक्ट दी करेक्ट आंसर चली वह यह तो यह टेवल है आपके पास तो पहले मैच कर लिजिए पहले में अपे सवाल तो आए नहीं ऑप्शन पहले पूछ रहे हो सवाल ही नहीं आया ऑप्शन तो देख लो पहले कि लिप यहां यार क्या कर सकते हैं बस वह यह वह यह इससा में अपनी सेफ्टी स्वैम रखी मैं वस इससी ताइम पर यह की बात करूंगा पॉलिटिकल सिस्टम को सासन को प्रेसासन को हम सबकी जो गलती है वो तो भर-भर कर रहे हैं उसको तो कोई नजरन्दाज करी ही नहीं सकता बट पचास परसंट से जादा गलती जा वो लोगों की खुद है कि अना लोगों की खुद है अभी भी आम निकल जाओ बहार ठीक है आप देखना लोग सडकों पर ऐसे हैं कि बिल्कुल बहुत नहीं ले रहे प्रिकॉशन इतना कुछ होने के बाद भी चारतर डैट्स हो रही है इतनी बुरी हालत है वाट्सप ग्रूप में आप देखते होंगे ऑक्सीजन की दवाई चल दिया पर तब भी लोग ने सुधर तो क्या करो चली तो इसको करते हैं हम लोग फटाफट तो आंसर आपका आगया तो पहला है आग कैरिंग लीनियर्ली वैरिंग लोड फ्रम जीरो तो यूवी एल के लिए क्या होता है क्यूबिक पैराबोला तो इसका तीन हो जाएग तो तीन एक चार दो तीन एक चार दो तो आंसर क्या दाएगा सी दाएगा अनसर क्या दाएगा आपका सी दाएगा तीक है नेक्स क्यूशन जगरनार जी बात educated, uneducated की नहीं है भीया जो पड़े लिखे है educated है वो भी कम नहीं है तहर में बताओ आजकल कौन बच्चा नहीं पड़ रहा सब पड़े हुए हैं बलकि मैं तो कहूंगा गाउं के लोग ज्यादा समझदार है पहले जो हमारे हाथ में वो तो करें हम आज ये खराब news मिली कि हमारी ही एक student है मुरादाबाद की ठीक है और उनके फादर नहीं रहे इस बज़ेस से थोला सा और ये बात चल रही ठीक है इसनी है चले नेक्स क्वेशन कीजिए दबेंडिंगोमें डाइग्राम अव दबीम शोनिंदी फिकर इस ठीक है ये डाइग्राम बने हुआ है इसका बीमडी आप लोगों ने बताना है इसका बीमडी बताना है ये रहे आपके सामने ओप्शन एक अगला ओप्शन जो है वो नेक्स पेस पर है ठीक है है हाँ मेगा जी के पापा जी नहीं रहे तिन दिन से परसान थे वो लोग ठीक है तो अगला ओप्शन देखाने की जुरत है नहीं है इसी से हो जाएगा तो पहले तो देखो अगला ओप्शन भी देख लो जाहें यह है आपके पास अगला ओप्शन भी यह है बट यहां पर देखिएगा होगा क्या जब मैं इस लूड को यहाँ पर झीफ्ट करूंगा जूड को तो साथ ही-साट होगा मोमेंट होगा 2 into 1 का यह मोमेंट भी आए गया आपर 2 kilonee per meter इस M point पर क्या होगा sudden jump होगा sudden jump ना तो यहां पर है ना यहां पर है और जो अगला option है उसमें भी sudden jump जो है वो M पर ना होकर N पर है तो यह भी गलत होगया यह भी गलत होगया तो हमें कुछ करने की जोटनी है तीन option eliminate होगे आपका answer जो हो यही है sudden jump यहां पर और sudden jump यहां दखिएगा same sense में होगा because clockwise moment है और यहां पर reaction की वज़े से clockwise moment आता है sagging moment होगा तो sudden jump की वज़े से moment क्या होगा बढ़ेगा और कितने का बढ़ेगा 2 का केवल शेप पहचाननी है और कुछ नहीं करना है calculation तो करनी नहीं है केवल सिंपल सा concept है की जहां पर couple act करता है वहां पर bending BMD में क्या आता है sudden jump आता है केवल इतना करना है आपने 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 ठीक है next question the SFD and BMD for a beam are shown in the given figure first and second load diagram तो आपको यह SFD BMD दिये हुए हैं आपको load diagram बताना है झाले कह पाले को यह वीस में प्रफ जिलोग करत सक्वाइ्राच प्रफशनाम साट मुफ इल जा है ए जा हनगा ठीक है किया अंसर होगा इसका ठीक तो सबसे पहले देखी heartfelt को देखिए services में क्या है आपका वित हो गया यह भी खशतब हो गया अब यह बचा और यह बचा, अब यहाँ पर देखेगा, यहाँ से moment bending का बढ़ रहा है, और उसी sense में sudden jump हुआ, तो sudden jump क्या होगा, same sense में होना चाहिए, तो अगर मेरे पास cantilever beam यह है, तो right hand से moment क्या होना चाहिए, clockwise, clockwise होगा तब ही jump करेगा, तो जो c option है, उसी में देखो, इस one की वज़े से moment क्या रहा है, clockwise, और यह जो couple लगा हुआ है, यह भी क्या लगा हुआ है, same sense में लगा हुआ है, तो answer क्या होगा, c होगा ठीक है, answer क्या होगा, c होगा फुलिस्कीन में, इसी वज़े से नहीं आए है थी, कि jump करने, ओसके वज़े से, jump करने के वज़े से कह रहा हूँ, ठीक है, zoom करना पड़ेगा, वो सारे option नहीं आएंगे ना, इस वज़े से, ठीक है, तो is बड़े से, फुलिस्कीन करींगे तो सारे options पर चेंज करने के आप में से किसी ने और इतना बला चेंज हो गया अरे आपके मोवाइल में नहीं मैडम हमारे हमारे यहां पर आईपेड में इसमें जूम करना पड़ता है फुल स्कीन पर लाने के लिए जैसे अभी अगर मैं इसको करूंगा ना तो कुछ पर पोर्शन ऊपर का क्रॉप हो गया जैसे अगर आप फुल स्कीन आईगी तो ऊपर का इतना पोर्शन क्या हो गया क्रॉप हो गया तो मुझे इसे क्या करना पड़ता है थोड़ा सा जूम इन करना पड़ता है तो अब लिए कि के अगला कैस्षन अस्म्पली सपोर्टेट बीम इस लोड़ेड एशोन इंदी गिवन फिकर दबेंदिंग मोमेंट आपसे इपर बेंदिंग मेंट पूछा एपसे इपर बेंदिंग मेंट पूछा तो ध्यान दिदेगा इस टू और इस टू की वज़े से रेक्शन आएगी नहीं कैंसल आउट रहेगी तो यहां पर जो रेक्शन आएगी इस टू और टू की वज़े से रेक्शन टू आएगी और इस फोर की आधी रेक्शन टू तो यहां पर रेक्शन कितनी आएगी चार आ माइनस का दिस टू इंटू वाट टू माइनस का टू तो आट में से चार गया चार आएगा और वो कैसा आएगा सेगिंग आएगा आयुश गुपता कह रहे है इस सिक्षीन इस्टू नाइन आस्पेक्टेशन में सेट कर लीजिए इमेजस को अच्छा ऐसा होता है क्या गेवात मुझे नहीं पता थी अगर ऐसा होता है तो मैं देखता हूँ दिली प्यार ये नए सिस्टम से पढ़ा रहे न अब इसने फोटो करनी क्या कर लेंगे फोटो का भी अब नया डिजिटल बोर्ट लगवा लिजिए अब यार इससे बढ़िया क्या होगा ये तो डिजिटल बोर्ट से भी बढ़िय परिजम में जब विम इस तरीके से मुड़ती तो सेग होती है तो लेफ्ट एंड से मुमेंट्र क्या अचते हैं और या होता होग ओंग और और सब्सक्राइब फोटो करता है इंतर आओ नेक्सक्येट्ण कि अलाग कि इसके लिए भी बहुत खर्चा करना पड़ा है कि क्या यूश में देखता हूं है ना इसको कि आप अपने यूपीपेसी एई वाले आयूश हो क्या अपने यूपीपेसी एई वाले आयूश हो मोमेंट कैसे इगनोर हो गया अब बिजस्टी मोमेंट ऐसे इगनोर हो गया मोमेंट ऐसे इगनोर हो गया रेक्षन बनाते समय कि जो लेफ्ट एंड पर मोमेंट है ये anti clockwise है और यह clockwise है तो यह क्या करेगा beam को anti clockwise गुमाने की कोशिक करेगा यह clockwise गुमाने की कोशिश करेगा तो इन दौनों moment को के एक दूसरे को cancel करने तो इनकी वज़े से reaction करने तो इनकी वज़े से reaction नहीं आईगी ठीक है कि वह समय के बाद मार्यो बालक एंट्री लेते हुए नमस्ते चलि अगले क्रेशन पर जाते हैं हम लोग which one of the following statement is correct shear force is the first derivative of bending moment okay shear force is the first derivative of intensity of load तो पहला सही है shear force is the first derivative of bending moment तो पहला तो सही है है यह हो गया बाकी देख लेते हैं कि अब चार में से कोई एक ही चुनना था तो वही आंसर हो गया चार में से एक ही चुनना था तो वही आंसर हो गया हमारा कि अना ठीक है बाकी तो सब गलती होगा कि next question क्याो कुण कि थोड़ेस बीमार थे भईया थोड़ेसे बापसी आ जाओ तो अच्छा है वागी ध्यान रखो ज्यादा बीमार नहों तो सराज फुल कैसे देख रहे है क्या कि यह कि आभालक इस तो मैजिक नहीं किया है बहुत करचा किया हैसर्ड़ है क要 कि समयली आपको देखा अब बैक्ग्राउंड में नॉइज भी नहीं आ रहा होगा आपको जो पहले बैक्ग्राउंड में नॉइज आता था वो भी नहीं आ रहा होगा इसकीन भी बड़ी दिख रही है ठीक है तो अराउंड 50-60,000 जो खर्च हुआ है केवली सिस्टम सही से ड इसकी गिलास रोज साम में खराब हो जाती थी ठीक है सिस्टम वाग नहीं करता था वो भी तो यहां पर क्या है सिंप्ली सपोर्टेड वीम एड बोद दी एंड्स अफ लेंग्ट एल कैडिस टू एक्वल अनलाइक कपल्स एमेट टू एक सिंप्ली सपोर्टेड वीम है तो इसका डेरिवेशन में एरिया मोमेंट थेयोरम से आपको पहले करवा चुका हूँ ठीक है तो आंसर इसका क्या होगा एमेल इसका रपान एटी गई मैसेजी गाने निस राइदेंगे इसने प्ष्चर देखो ना प्राने लेक्चर देखके वहां से पढ़ो हुआ है बस भही आप बस बस पढ़ लिए बेठा थियोरी के लिए आप नोट्स देखो लेक्चर देखो और नोट्स मनाओ कोई बात ने रिपुंजे जी हमें अपना लेवल ही तो बढ़ाना है लेवल बढ़ाने के लिए तो इसाब हो रहा है धीरे धीरे लेवल बढ़ेगा अगला question what is the horizontal deflection of free and sea of the frame shown in the given figure तो यहाँ पर याद दखेगा इसका horizontal displacement पूछा है आपसे vertical नहीं पूछा है horizontal पूछा है तो अगर मैं इसको यहाँ पर fixed कर देता हूँ तो इसका जो केवल vertical deflection होगा horizontal नहीं होगा horizontal किस वज़े से होगा कि अगर इस moment को यहाँ shift कर दिया जाए तो यह इस तरीके से जाएगा तो यह वाला जो portion है जितना भी point right में जाएगा उतना ही m right में जाएगा ठीक है तो अब इस वाले को देखो तो basically इसको हटा दो और यह moment as it is यहाँ पर लगा दे अगर हम ठीक है यह moment as it is यहाँ लगेगा और इस system को क्या कर दो आप इस तरह से rotate कर दो इस तरह से rotate कर दो तो यह क्या बन गए cantilever बन गई और cantilever पर जब यहाँ पर m moment लगता है तो deflection क्या होता था ml square upon 2e i ml square upon 2e i तो answer क्या होगा a होगा कि इतने जाता इस गोल करेंगे तो कहीं हिट वे कितना हो जाएं भी या यह भी देख लेना अगला क्रेश्चन कि आप पहले samsung में फुली स्कीन में आता था अब वह बहुत छोटा सा फोन ता लिखने में बड़ी दिक्क्रत होती थी कि इतने में ब्लॉक तो नहीं करूंगा या आजी सनग गया है पता नहीं क्यों देली तो सही बात करता है आजी जा भाईया को भांग भांग पिली क्या तुम नहीं बाद ने पूछ लिए वालक अराम से लिए अगला सवाल तो इस पर यूनियक्जल टेंसाइल इस्ट्रेस लगाई गई है दा टेंजेंचल इस्ट्रेस अन प्लें इंक्लाइंड एट यह थीटा होगा थीटा तुदी क्रॉस सेक्ष्ट्रेस पूछ रहे ताव तो ताव आपको मालू में पी साइन तू थीटा पॉन रहेगा तो आंसर क्या हो जाएगा यह हो जाएगा पूरा डेरिवेशन करवाई हुआ इसको आपको इस प्लेन पर आपको टाव का फॉर्मूला भी करवाई हुआ है और नॉर्मल इस्ट्रेस कभी यह होता था सिग्मा एक्स कॉस स्क्वेर थीटा ठीक है और टाव होता था आपके पास सिग्मा एक्स अपॉन टू साइन टू ठीटा ठीक है थिएुरी देखे पेटा थिएुरी से सारे डाउट्स दूर हो जाएंगे नेकर देकर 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 स्टेर के तव देकर के अव देगों। लुष मेरी लए ने बालग आज है पहके बालग तो लो से खेला आज को कि अंसीडर दी फॉलिंग इस्टेटमेंट्स इन स्टेटमेंट्स को पढ़िए आप पढ़े रिपुंजे आपका अभी पहली पढ़े लिया था दिवारा लिखने की रहत नहीं है चला चला इतना मजागमत बनाओ गलत बात है on planes having maximum and minimum principal stresses there will be no tangential stress सही बात है, shear stresses on mutually perpendicular planes are numerically equal सही बात है, maximum shear stress is equal to half the sum of the nanana sum difference होता, तीसरा गलत है, और जैसी तीसरा गलत हुआ, तीन option eliminate हो गया, तो answer क्या हो गया, B आ गया, तीक है तीन option eliminate और answer क्या हो गया, B हो गया, ठीक है next question next question पड़ी और कीजे in a stressed body an elementary cube of material is taken at a point with its faces perpendicular to x and y reference axis, okay, tensile stress is equal to 15 and 19 kilo newton per centimeter square are observed on these respective faces, they are also accompanied by shear stress is equal to 4 kilo newton per centimeter square, the magnitude of the principal stresses, तो आपको basically sigma x दे रखा है, sigma y दे रखा है, tau xy दे रखा है और आपसे principal stresses पूछी है तो simple size sigma 1 oblique sigma 2 बरावर होता है sigma average plus minus r sigma average plus minus r sigma x plus sigma y y 2 plus minus under root में radius क्या होती थी more circle की sigma x minus sigma y y 2 का whole square plus tau xy का square ठीक है एक तरीका तो यह है दूसा तरीका क्या है ऐसे calculate करना पड़ेगा एक तुक्का लग सकता है आपर तुक्का यह लग सकता है कि यह 15 plus 9 कितना है 24 तो इनका summation 24 आना चाहिए इनका summation 24 आना चाहिए तो यह 12 plus 3 नहीं है 17 और 7 ठीक है यह 24 हो सकता है और यह भी आपके पास क्या है 24 नहीं है और यह भी आपके पास क्या है 24 नहीं है तो answer क्या हो जाएगा B हो जाएगा ठीक है बिना solve की आप इसका answer दे सकते हो क्यों तो कि देखो जब मैं इन दोनों को add करूंगा sigma 1 plus sigma 2 करूंगा ठीक है sigma 1 plus sigma 2 करूंगा तो जो plus minus r है न वो cancel out हो जाएगा ठीक है तो sigma 1 बरावर था sigma x plus sigma sigma x plus sigma y upon 2 plus r और sigma 2 था sigma x plus sigma y upon 2 minus r दोनों को add कर दो यह जादा बढ़िया था नहीं ठाकर साब आप ब्लॉक नहीं हो आपर कोई गबर नहीं है जो ठाकर साब को ब्लॉक करेगा ठीक है तो आप ऐसे कर लो तो आभी बड़े लंबे चौड़े solution से जय वो बच जाओगे चली आगे बढ़ते हैं सीके साथ धन्यवाद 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 थैंक्यू चली नेक्स केश्चन और को कि इस ट्रेस्ट इंवरेट नाम दे दिया उन्हें इस्ट्रेस इंवैरेंट का मतलब यह हो गया कि वैसे इस्ट्रेसट यह करती है वो लिख दिया इस्ट्रेस-इंवेयंट यह मतलब नियह है stress invariant stress vary नहीं करेगी actual में जो किनी भी दो प्लेनों पर जो mutually perpendicular planes जो होते हैं उन पर जो normal stresses होती है उनका summation constant रहता है किनी भी दो mutually perpendicular planes पर normal stresses का summation क्या रहता है constant रहता है ठीक है next question inner rectangular elements subjected to like principal stresses p1 and p2 in two mutually perpendicular directions x and y the maximum shear stress would occur along deep plane normal to x-axis plan normal to y-axis plane 45 to y direction plane set 45 and 135 to y direction ये बात y के लिए भी सही है और x के लिए भी सही है जो y से 135 पर होगा वो x से 45 पर होगा और जो y से 45 पर होगा वो x से 135 पर होगा बात एक है रिपुंजय मिस्राजी अभी आएगा सवाला के चिंता मद सरीक डाउट है इस टेनर्जी पर लूट टाव इसके रपन फोर्टी होता है या तूजी होता है बेटा जो शाफ्ट होती है साफ्ट के अंदर अपन में फोर्टी होता है ठीक है अगरा गेशन, नेक्स केशिन केजए at a point in a structure there are two mutually perpendicular tensile stresses of 800 and 400 kilogram per centimeter square okay if the poisons ratio is it not what would be the equivalent stress in simple tension according to maximum principle strain theory the maximum principle strain theory के accordingly क्या होगा sigma 1 upon e is equals to sigma x upon e minus ka mu time sigma y upon यह तो होगा अब यहां से e तो क्या कर दिजे उडा दिजे e की तो जरौती नहीं है अब सब कुछ तो दिया है अभी है डारेक्ली सॉल्व कर दिजेगा सिग्मा बन बरावर सिग्मा एक्स माइनस म्यू टाइम सिग्मा कर दिजे तो आंसर कितना आ रहा है 700 आ रहा है देवदाज बेटा उस सब के लिए थियोरी देखनी पड़ेगी न बालग आपने ठीक है देवदाजी कॉम्पलिमेंटरी स्टेस उसके लिए आपको थियोरी पढ़नी पड़ेगी न ठीक है तो आपने देखा होगा कि यहां पर अगर सियर स्टेस इस तरीके से हैं माल लिजे यहां पर शियर स्टेस इस तरीके से हैं तो यह क्या करेंगी सिस्टम को एंटी कॉलाकवाइस रोटेट करने की कोशिश करेंगी तो इसके रोटेशन को रोकने के लिए यहां पर इस तरीके से stresses आजेंगी जो इसको क्या करेंगी clockwise rotate करेंगी तो यह जो stress है यह complimentary shear stress है इसके तो अगर यह वाला plane मेरे पास x है तो यह जो stress होती है इसको बोलते है टाव x y तो यह जो stress होगी वो होगी टाव y x तो टाव x y की जो compliment होगी वो टाव y x होगी तो उसके लिए आप क्या करो सोम के lectures देखो तो सीख जाओगे बाकि आपने पता नहीं vision batch join कर रखा है या नहीं कर रखा नहीं तो vision batch में कल ही सोम start हुआ है आप vision batch join कर सकते है जो लोग बिल्कुल zero से पढ़ना चाहें जिनके basics कमजोर है vision batch join कर सकते है कल ही सोम उसमें just start ही हुआ है one year course है fee cable 3000 रुबीजर की failure theory में confusion होता है तो आप lecture देखो youtube पर भी available है कोई confusion नहीं होगा according to maximum CR stress failure criteria yielding and material occurs when ठीक है है याद एखिए का tau max जो होता था वो हम क्या लिखेंगे sigma 1 minus sigma 2 upon 2 is equals to right में लिखेंगे fy minus 0 upon 2 जब मैंने theory पढ़ा ही तो याद एखिए का इस तरीके से बताया था आपको सही टाइम पर जरूरी है भाया प्रिचार ही जरने तो बच्चों को मालिम ही कैसे चलेगा यह सब भी तो आपकी आपकी आपके लिए ही है इंस्टॉल्मेंट है क्या सार अगर आपको financially दिक्कत है तो कर दीजेगा कोई बात नहीं हर तरीके से आपके लिए अवेलेवन है ता अंसर क्या देगा option नमबर यह हो जाएगा और अप्शन यह हो जाएगा आपके अच्छी चीज बेच रहे ना कोई खराब चीज तो नहीं वेच बेच रहे विजन बहच में हो नबालक देव दासा तो ठीक है तो फिर आप तो स्पड़ो चिंता क्या है सब हो जाएगा तो चिंता कनने के ज़रती नहीं है चले next question a rectangular block of size 200 by 100 by 50 cent mm is subjected to a shear stress of 500 kg per centimeter square if the modulus of rigidity of the metal is 1 into 10 or 6 kg per centimeter square the stain energy stored will be मनिश शौरा सिया जी कौन सावा लास्ट क्वेशन वालक अब देखिए यहाँ पर क्वेशन आपका अब यहाँ पर यह साफ्ट नहीं है याद रखेगा तो यहाँ पर क्या करेंगे आप energy density रहेगी half into stress into strain ठीक है तो half into tau into tau कर दीएगा तो यहाँ साथ देखा tau square upon 2g अब कोई पूछे था भी थोड़े पहले कि सर यहां पर टाव स्कार अपन टूजी लगाए या यह लगाए टाव मैक्स स्कार अपन फोर्जी लगाए या देखे का यह वाला जो फॉर्मूला होता था यह होता था साफ्ट के लिए यह किसके लिए था साफ्ट के लिए जहां पर टॉर्क लग रहा है जबकि यहां पर एक रेक्टेंगुलर ब्लॉक है चलो अभी देखता हूं उसको मनिश ठीक है यह क्या है आपके एक रेक्टेंगुलर ब्लॉक है और उस पर शीर फोर्स लग रहा है उस पर क्या लग रहा है आपके पास शीर फोर्स लग रहा है ठीक ह डारेक्ट यह अब माल लो अगर आप ये वाला फॉर्मूला यहां लगाना चाहो तो यह क्या होगा फॉर्धर हाफ होगा तो अगर आपका अंसर यहां से 125 आ रहा है तो अगर यहां पर आपको tau max square upon 4 जी लगाने तो क्या करना पड़ेगा 125 का भी half करना पड़ेगा जो की option में ही नहीं जो की option में ही नहीं है इस्टे एनर्जी स्टोर बिल भी total पूछा है volume से multiply कर दिएगा अभी तो मैं आपको energy density का formula लेखा है बाकी unit देखे लो total energy पूछे तो volume से क्या कर दिएगा multiply कर दिएगा वॉल्यूम से क्या कर दिएगा multiply कर दिएगा ठीक है टोटल के लिए क्या कर देंगे volume से multiply कर देंगे यह बासन में आगई last वाले question में आपको इसलिए confusion हो सकता है क्योंकि लास्ट वाले question में confusion की कोई बात ही नहीं है यह दिया हुआ है आपको यार इसमें क्या करना है आपके पास यह question क्यों पूछ रो इसमें कोई confusion था क्या भाई principle strain क्या होती है sigma 1 upon e minus ka mu time sigma 2 upon e minus ka mu time ya x fuss sigma x upon e minus ka mu time sigma y upon e minus ka mu time sigma z upon e अब हमें इन तीनों के equivalent पूछा है तो क्या लिख देंगे हम लोग sigma 1 upon e लिख देंगे मालो अब sigma z तो यहाँ पर है नहीं तो इसको हटा दो यह e e e e सब में से गायब कर दो अब sigma x किता दे रहा है तो उमको 800 800 लिख दो यह किता दे रहा है sigma y 400 लिख दो पॉजन रिशो 0.25 दे रहा है यानिक इसका 14 कर दो 14 इसका 100 हो जाएगा 800 में से 100 चलाएगा 700 आगया 700 आगया तो यह तो बिना सॉल्ब की हो गया ओरल क्रेशन था लिए के बालक मेटा समय हमारा नौ बजे तक का है तो नौ बजे तक चलेंगे नौ बजे तक किलांश चलेंगे मजा नहीं आ रहा है क्या अगला क्रेशन अगला क्रेशन कीजी हाँ सारी क्रेशन एसी के हैं इंजिरिंग सर्विस के क्रेशन है साहरी के सारे बट आपकर पारेएगो देखो इससे बढ़ीया क्या है इसने क्रेशन पर मत जाओ कहा के है वस आपसे क्रेशन बनना चाहिए इंक वो जाद हो ज़रूर है a steel wire of 20 mm diameter is bent into a circular shape of 10 meter radius if e the modulus of elasticity is 2 into 10 is to over 6 kg per centimeter square then the maximum stress induced in the wire is इभी रटा हुआ होगा सबको इतनी वार बता चुके हैं आप तो m upon i is equal to sigma upon y is equal to e upon r होता है यहां पर क्या लगेगा second term लगेगी sigma upon y is equal to e upon r sigma बराबर क्या हो रहेगा e upon r into y e पता है आपको दे रखा है 2 into 10 power 6 r दे रखा है 10 meter radius दे रखे 20 तो वाई कितना हो जाएगा 5 mm वाई कितना हो जाएगा 5 mm ठीकित आंसर क्या हो जाएगा आपके बाद भी हो जाएगा next question विवाद ने solve के हैं तो अच्छी बात है यहाँ पर तरन्त रिवाइज हो रहेगा कम टाइम में करने की कोशिश करो विवाद दीकितम इस आथ डी वाई टूई तो बोल दिया भी या 10 का आदा 5 कर दिया ना कांसा C होगा तो कि square cross section है तो जब compression होता है तो ऊपर वाले part पर क्या लगता है compression क्या होगा ऊपर वाला portion बाहर की वर जाएगा और नीचे वाले portion पर tension होगा तो cross section क्या करेगा श्रिंग कर दाएगा अरे पुंजे जी फर्जी बात है numerical बिना pen और calculator के नहीं होता है अरे भीया पहले pen और calculator से करो एक बार होने लगेगा तो बाद में बिना उसके भी हो जाएगा ठीक है आंसर C यह PDF दूँगा इसमें answer इन्होंने ए बताया ए नहीं होगा जहांते के answer C ही होगा ठीक है या इसमें answer A दे रखाया ए नहों के आप answer C ही कीजिए अगला question अब यही तो हो रहा है अपने अवाहें या अवाहें हैं consider the following statements if a beam has two axes of symmetry even then shear center does not coincide with the centroid पहला गलत है और जैसे ही पहला गलत हुआ आपके यह 3-0 option eliminate हो गया तो engineering services के question की एक खासियत है कि generally जैसे हम लोग ESE वाले batch में भी कहने हैं हमने इतने question इस तरीके से कहा है कि एक option eliminate होती ही गलत होती ही तीन option तुरंत eliminate हो जाते है और हमारा answer आ जाता है ठीक है तो याद रगिएगा आगर दो axes of symmetry हैं क्या करेगा centroid से क्या करेगा coincide करेगा ठीक है यहाँ पर होता है ठीक है यहाँ पर होता है if a load passes through the shear center then there will be only bending of the cross section no twisting यह भी बिल्कुल सही बात है अरे बालक काहे परसान हो रहे है उस question में एक बात सोचो जब हम किसी चीज को compress करते हैं इसका upper part कहा है compression में जब upper part compression में होगा तो किसी चीज को जब हम लोग compress करते हैं जैसे एक यह ball है इस ball को जब मैं इस direction से compress करूँगा तो क्या होगा यह इस तरीके से जाएगी नि जाएगी side में बढ़ेगी तो यह क्या है उपर वाली dimension बढ़ जाएगी ऐसे और जब हम किसी चीज को खीचते हैं तो उसका cross section क्या हो जाता है कम हो जाता है तो नया הם रोस section ऐसा बनेगा नया क्रॉस section कैसा बनेगा ऐसा बनेगा इतना तो समझ में आ गया आपको यह नया क्रॉस section हो गया कि ऊपर यह चीज बढ़ जाएगी, नीचे घड़ जाएगी अब कया है जो beam है तुम्हारी यह बीम है तो जब यहां पर लोड लग रहा होगा तो इस लोड के effect की वज़े से हलकी सी concavity आएगी इस तरह से तो यह थोड़ा सा concave कर दो इस तरह से हो गया यह थोड़ा सा concave कर दो समझ गये यह आ गया अभी के लियर हो गया करें अपर आगे बढ़ें आगे एलिए के नेक्स कास्ट्ट झाल झाल बैच कहां से परचेस करना है बैच लेने के लिए आप इस नमबर पर कॉंटेट कीजेगा 740-9970-758 740-9970-758 पर कॉंटेक्ट कर सकते हैं ठीक है गिवन देट M is equals to ES upon ET modular ratio दे रखा है IT moment of inertia of timber and IS moment of inertia of steel portion the equivalent moment of inertia of a phillis beam made of steel and timber ठीक है made of steel and timber ठीक है तो जब हम पास कोई beam होती है ऐसे कुछ भी randomly beam बना ले रहे हैं मालो कि इसमें ये steel है और ये timber है तो हम लोग क्या करते है transform section बनाते है transform section में हम दो तरीके से बना सकते हैं या तो steel को timber की form में convert कर दो इस पूरे को timber में बना डालो या नहीं तो क्या करो इस पूरे को ही इस पूरे को steel में बना डालो इस तरीके तो हम केबल क्या करते है width को transform करते है width को कम जादा करते है ठीक है तो अगर हम timber को steel में convert करते है तो timber का area कम हो जाएगा तो उसके width कम करते है अब moment of inertia क्या होता है bdq by 12 तो width अगर one upon m हो जाती है तो moment of inertia भी क्या होता है one upon m हो जाता है याद अखिएगा हम केबल width को transform करते है depth को transform नहीं करते क्योंकि moment of inertia क्या होता है directly professional होता है width के depth की power 3 होती है ठीक है तो timber को steel में convert करेंगे तो it upon m हो जाएगा और अगर steel को timber में convert करेंगे तो क्या हो जाएगा ठीक है इसके दौनों options आई है आप इस टील को timber में transform कर दो या timber को steel में कर दो कि वासर में आ गई इस बहुत पढ़ा रखा UPSC वाले lecture में सब complete theory सब पढ़ाय हुआ है आपको UPSC AE के lectures में मैंने आपको इस सब theory में पढ़ाय हुआ अफिलिस भीम बगारा सारे derivation सब करवाई हुआ है और विजन वैच में सब दौबारा करवा देगे धन्यवार भीमलेश जी अगला सवार the ratio of moment carrying capacity of a circular beam of diameter d and square beam of size d is ठीक है तो moment क्या होता है हमके पास sigma into z होता है तो हमें किसको compare करना है circular को square से compare करना है तो m circular upon m square करेंगे तो क्या हो जाएगा z circular upon z square हो जाएगा यह क्या होता था ऱब पाइवाई 32 दी क्यूब अउन और यह क्या हो जातरा बीडी स्क्यार भाइगा यदि क्यूब अपॉण 6 तो 3 पाइवाई 16 आंसर क्या हो जाएगा d उद्य जाएगा आपका आंसर क्या जाएगा दी हो जाएगा फ़ोई नेक्स्ट केशन कीजिए इना थिन वाल्ड टी सेक्षिन दा सीयर सेंटर सीजिए लोकेटेट एड़ी पॉइंट शोन कहां जहां पर रेक्टेंगल यह करते हैं क्रॉस करते तर आंसर क्या देगा बी रखाएगा नेक्स्ट केस्टिए a beam has a triangular cross section having base B and altitude H if a section of the beam is subjected to a shear force F the shear stress at the level of neutral axis in the cross section a be the two three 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 two three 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 the होने से काम नहीं चलेगा हाली concept के लिए रोने से काम नहीं चलेगा exam में आज कल जितना competition है previous questions को इतनी बार कर डाली इतनी बार कर डाली कि बस question देखो option पर टिक लगाओ सोचने समझने का चक्करिन कि अच्छा सी और डी सेम option आ गया दो बार आ गया कि और डी दो बार आ गया तो सी आईडी हो गया यह तो फिर के तो सी यह दी कुछ भी लगा दो कि कह है कि क्या होता था यह 4 अपन 3 टाव एवरेज होगा तो एफ पन हाफ बी इंटु एच हाफ बी इंटु एच कि मुझे थोड़ी नुए थोड़न दिखाना है कि मैं ऐसे question लेकर आऊंगा कि कोई कर ना पाए मुझे यह थोड़ी न अ करना है कि मुझे तो आप को आपके साथ महनत करके लायक बनाबाना है कि आप कोईवी question कर पाएँ इससे बड़ी बात क्योंगे क्या out कि कं nobody जैना, एक्जाम में सवाल बनना चाहिए, रट के करो, तुक्ये लगा के करो, समझ के करो, कैसे भी करो, एक्जाम में क्वेश्चन बनना चाहिए, that is more important. मैंने गलत लिग दिया क्या 3 x 4 लिख दिया क्या 4 upon 3 के जगे मैंने 3 upon 4 लिख दिया क्या 4 by 3 के जगे हो सकता है बातो बातो में लिख दिया हुआ नहीं सही लिखा है 4 by 3 4 by 3 3 अगला क्याश्ट आपको मालू में तॉर्क बराबर क्या हो जाएगा पोलर सेक्षिन मॉडूलर्स इंटॉ टाव शीर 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 श्कॉम क्या लिख देंगे एफस ठीक है तो यह कितना होता था आपके पास पाई वाई शिक्टीन डीक्यू और इंटु एफस यहां से निकाल लो गई याँ तो सिक्स्टीन टी अपॉन पाई एफस की पावर वन वाई थरी ठीक है तो आंसर क्या देगा डी हो जाएगा अंसर क्या देगा डी हो जाएगा और लॉट फिर के याद दखिए का यही क्वेस्टन बार बार हर जगह पर क्या होता है रिपीट होते हैं अलग-अलग एक्जाम्स में रिपीट होते हैं अब आज क्यों प्याइब का पहला महरातन जाएं बारा वेत भी या विजन बैच भी है अब चलिए तो हम देखिए कॉलम तक पहुंच गया है कंप्लीट सोम हो गया आपका हाँ बिल्कुल जैसे भी हो करना चाहिए आप कर सकता है यूनिट से कीजिए फॉर्मूले से कीजिए जो पहले दिमाग में स्टाइक करें उससे करना चाहिए पहले जो दिमाग में स्टाइक कर जाए ना इव दी क्रसिंग इस्ट्रेस इन दी मैटेडियल ऑफ आ माइल्ड स्टील कॉलम ही इतना यूवलर्स फॉर्मूला फॉर क्रिपलिंग लोड इस अप्लीकेबल फॉर स्लेंडरनेस इक्वल टू और ग्रेटर दें कर मैं इसप्रिंग का एक quirशन हम वह वह कर वा दूँगा भी चंता मत कर थो इसस प्रिंग का एक संथन है इसकेवाद में कि अभी समय है तीन मिनिट है वी स्प्रिंग का प्रिंग का क्याई डाएगा सिर संथेश stories होतो कि इ mahक इस दो क्या Said दो सुकेन अश्न तो के एक ये question हो गया sear center का एक ये वाला था और वो एक वो हो गया था sear center centroid से fix करेगा नहीं करेगा channel section बताए नहीं हाँ पर यह मतलब बदराम करोगी sear center नहीं हो कि यह center भी करवाया है कल होगा आपका structure निया जी एक नहीं दो question हुए है दो question मिली भगत नहीं चलेगी दो question है अधिन थिक सिलिंडर केलो वह अगली बार करवा दिंगे हाँ यह कहलो थिन थिक सिलिंडर अरे में तो column तक आ गए नहीं वह सब क्या होता था पाई स्क्वेर एए अपन लेंबडा स्क्वेर इस एक को उठाके यहां पॉन में ले जाओ आपद ले जाना ऐसे अपन में ठीक है तो यह stress बन जाएगा ना इस stress शुट भी लेस देन इस इकल्स टू नहीं यह तो strength है न यह तो strength है इसको सीधे सीधे equal कर दो आप इसको equal कर दो आप क्या किरसिंग स्टैंग के 3300 के equal कर दो आपका लेंडा आ जाएगा that is the answer चलिए तो आप एक स्प्रिंग के question की बात कर रहे थे लोगी कि स्प्रिंग का question और कर लो लो चलो इस प्रिंग का भी question कर लो हां यूलर स्टैस ही होगा यूलर स्टैस को crushing स्टैस के बरावर रख देंगे वहां से लेंडा आ जाएगा इफ टू स्प्रिंग सफ इस्टिफनेस के वन एन के टूर करेक्टे इस सिरीज दा इस्टिफनेस अफ दी कमबाइन स्प्रिंग विल भी ठीक है तो सिरीज में होता है तो कौन सा फॉर्मिल लगता है रजिस्टेंस का पहलल वाला वन आप ऑन के बरावर वन अपन के वन प्लस के टू वान अपन के टू करोगे तो किया जाएगा के वन सब्सक्राइब करें तो बहुत बढ़िया सेशन राज का अपना अल्मोस हमने लगभग सभी टॉपिक्स को हमने टच के आज सोम के ऐसी तरीके से कल हम लोग इस्टक्चरों करेंगे ठीक है बिलेब कोई बात ही तुम भी टॉपर से कम नहीं हो या आज सोम बहुत इजी लगी है हाँ हाँ है चलो सारे सब्सक्राइब आपके ऐसी इजी लगें एक्जाम में भी बैठके इजी लगें तो उससे तो अच्छा कुछ होई नहीं सकता है ठीक है चली थैंक्यू आज टोटल 21 questions ही सही हुआ स्वारवदत्ता कोई बात नहीं आगे और बढ़ेगा क्रिश पंडित बढ़े टाइम बाद आयो वालक तुम भी कहां भटक रहे हो आज के सारे सवाल सही होगे बहुत बढ़िया सब अपने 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 में टॉपर है यह भी सही है अपने घर के टॉप पर जाके बैठ जाओ सारे टॉपर हो जाओगे ठीक है अब करीगे टॉप फिलो पर आके बैठ जाओ साब टॉपर जाओगी की अजिक वाटर शेड और साइट्स अब टॉपर इपेशन में किया था वह देखो अभी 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 आपको किया था रिपंजए अभी और कॉन सा इजिगेशन की मैं उस में क्या यार क्यों एक्यों अच्छा बढ़िया आने दिलिव की प्रिपरिक्शन अच्छी है बस यह थोड़ा सा सिली मिस्टेक्स हो कम करें ठीक है तो बाकी कोई वजह नहीं कि सलेक्शन ना हो ठीक है गुड़ नाइट वाटर सेट, साइट, सुलोप, कंटूर, कैनाल बेटा सारा डिसकस किया था भी इड्रिकेशन के QRP में एक बार देखो उसको QRP वाला सेशन देख लो उससी में बता रखा है ठीक है चलिए प्रवीन्सर की क्लास का भी टाइम हो गया वहां पहुंचे आप लोगा रहे तीन मेड़